जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे Class 8 का 2.1 के क्वेश्चंस, जिसमें हमें एक चल समीकरण दिए गए हैं। अब एक चल समीकरण का मतलब है जिसमें एक ही चल हो, यानी कि x y a b c कोई भी एक ही चल हो और हमें उससे x की वैल्यू यानी कि चल की वैल्यू हमें निकालनी है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए हमारा पहला समीकरण है x minus two is equal to seven, ठीक है। अब आपको मैं बताती हूँ कि जो टू है ना, इसको हम दूसरी तरफ ले जाएंगे। तो जब हम किसी भी नंबर को दूसरी तरफ ले जाएंगे, चाहे तो लेफ़्ट से राइट या राइट से लेफ़्ट, तो उसका निशान जो है वो बदल जाएगा। हमेशा आपको एक चीज़ ध्यान में रखनी है समीकरण को सॉल्व करते हुए कि जब भी हम किसी नंबर को या तो लेफ़्ट से राइट लेके जाएंगे या राइट से लेफ़्ट लेकर आएंगे तो उसका निशान बदल जाएगा। ओके, तो अब हमारे पास है माइनस टू, तो इस माइनस टू को हम उस तरफ लेके जाएंगे, यानी कि लेफ़्ट से राइट। ओके, तो ये माइनस टू था, इधर आके ये प्लस टू हो जाएगा। अब दोनों प्लस के हो गए तो सात और दो नौ, तो हमारी x की वैल्यू आ गई नाइन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सेम क्वेश्चन है। देखिए तीन प्लस का है, यहाँ हमारा सम है y plus three is equal to ten. Okay, तो प्लस थ्री को हम राइट साइड लेके जाएंगे। ओके, तो यहाँ प्लस तीन है तो इधर आके माइनस तीन। अब दस में से तीन गया तो सेवन, तो y की वैल्यू आ गई हमारी सेवन। ठीक है, थर्ड क्वेश्चन बिल्कुल सेम है, थोड़ा सा कंफ्यूज कर दिया गया है लेकिन हमें कंफ्यूज नहीं होना है। देखिए <clears throat> अब यहाँ पे राइट साइड में हमें z दिया हुआ है, कोई बात नहीं है, हम हमेशा की तरह प्लस टू को उस तरफ लेके आएंगे, यानी कि राइट से हम लेफ़्ट ले जाएंगे प्लस टू को। तो क्योंकि यहाँ प्लस टू है तो यहाँ जाके हो जाएगा माइनस टू, है ना। छः में से दो गया तो चार, सभी अपनी जगह पे हैं, इसलिए z को हम इस तरफ ले आते हैं क्योंकि चल जो है हमारा लेफ़्ट साइड होना चाहिए। ठीक है, जो हमारा चल है वो लेफ़्ट साइड होना चाहिए। तो छः में से दो गया चार, तो z की वैल्यू आ गई फोर। ठीक है, फोर क्वेश्चन देख लेते हैं। ये देखिए क्वेश्चन फोर है तीन बटे सात प्लस एक्स और सत्रह बटे सात। ओके, तो हम क्या करेंगे, x को यहीं छोड़ देंगे। हम्म, ये प्लस तीन बटे सात है तो जब उस तरफ जाएगा तो माइनस का हो जाएगा। ओके, तो हमारा हो गया सत्रह बटे सात माइनस तीन बटे सात। अब इसमें देखिए क्या करना है हमें, हमारा छेद सेम है, ओके, छेद हमारा सेम है तो हम एक बारी छेद ले लेंगे और ऊपर सत्रह माइनस तीन, यानी कि सत्रह में से तीन गया तो फोर्टीन, ठीक है, चौदह आ गया। अब दोनों सात से कट रहे हैं तो सात एकम, ये देखिए सात एकम सात, सात दूनी चौदह, तो इस तरह से हमारा आंसर आ गया, यानी कि x की वैल्यू आ गई टू। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अब इसमें आप एक नई चीज़ सीखेंगे, क्या मैं बताती हूँ आपको अभी। छः एक्स बराबर बारह, ओके। अब देखिए इन दोनों के बीच में ना कोई निशान नहीं है, ठीक है, छः और एक्स के बीच में कोई निशान नहीं है, उसका मतलब है कि छः और एक्स जो है वो गुणा हो रहे हैं, ओके। अब जब यहाँ गुणा हो रहा है तो जब वो राइट साइड जाएगा तो वो भाग हो जाएगा, ओके। जब ये यहाँ पे गुणा हो रहा है और हम इस छः को अगर राइट साइड लेके जाएंगे तो वो भाग हो जाएगा। तो इस तरह से छः एकम छः और छः दूनी बारह, दोनों छः से कट गए तो आंसर आ गया टू, यानी कि x is equal to two. Next question देख लेते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारा टी बटे five is equal to ten, okay. अब पाँच यहाँ पर ना भाग हो रहा है, ओके, नीचे है ना, इसलिए ये भाग हो रहा है। अब हम इसको राइट साइड लेकर जाएंगे तो ये हो जाएगा गुणा। मैंने बताया ना कि हर बार जब हम नंबर को दूसरी तरफ लेके जाएंगे तो उसका निशान बदल जाएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ भाग हो रहा है, जब हम इसको राइट साइड लेके आएंगे तो ये हो जाएगा गुणा, तो दस पंजे पचास, तो t is equal to हो जाएगा हमारा पचास। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारा टू एक्स बटे तीन इज इक्वल टू एटीन, ठीक है। अब इसे कैसे करेंगे हम, ये देखिए तीन यहाँ पर भाग हो रहा है, ठीक है, ये तीन है ना, यहाँ पर भाग हो रहा है तो उस तरफ जाएगा तो ये गुणा हो जाएगा, ठीक है। और ये मैंने अभी आपको बताया कि जब दो नंबर के बीच कोई निशान नहीं है, एक नंबर है और एक चल है, तो ये हो रहे हैं गुणा, तो ये जब इस तरफ आएगा तो हो जाएगा भाग, ठीक है। यहाँ पे हो गया अठारह गुना तीन बटे में दो, ओके। अब ये दोनों कट जाएंगे, दो एकम दो, दो निम अट्ठारह, तो हमारे पास क्या आया, नौ तिया सत्ताईस। क्या आया हमारे पास, नौ तिया सत्ताईस। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
क्वेश्चन नंबर एट में हमें कह रहा है एक पॉइंट छः बराबर वाई बटे में एक पॉइंट पाँच, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, चल को यहाँ ही छोड़ देंगे और एक पॉइंट पाँच को वहाँ लेके जाएंगे। तो क्योंकि यहाँ पे एक पॉइंट पाँच भाग हो रहा है, ठीक है, तो वहाँ जाके क्या हो जाएगा, गुणा। तो देखिए एक पॉइंट छः गुणा एक पॉइंट पाँच is equal to Y, ठीक है। अब हमें क्या करना है, एक पॉइंट छः और एक पॉइंट पाँच को करना है गुणा। तो कैसे करेंगे, देखिए पाँच छः तीस का ज़ीरो, तीन कैरी चला जाएगा, पाँच एक कम पाँच और तीन आठ, ठीक है। यहाँ पे ज़ीरो, फिर एक से गुणा एक छः छः, एक एक कम एक, ओके। लाइन डाल के प्लस कर देते हैं, ज़ीरो का ज़ीरो, छः और आठ चौदह का चार, वन, एक और एक दो, ठीक है। अब हमें पॉइंट कैसे लगाना है, पॉइंट के बाद एक नंबर और पॉइंट के बाद एक नंबर, एक और एक दो, तो इसलिए हम दो नंबर के बाद पॉइंट लगाएंगे। तो आंसर आएगा two point four is equal to Y, okay. अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। सात x minus nine is equal to sixteen, ठीक है। अब देखिए इसे कैसे सॉल्व करना है हमें। ये माइनस का नाइन है, उस तरफ जाएगा प्लस नाइन, ओके। सोलह और नौ को जोड़ दिया पच्चीस। अब ये दोनों यहाँ गुणा हो रहे हैं, आपको बताया है ना कि एक नंबर है और एक चल है, दोनों के बीच में कोई निशान नहीं है, लेकिन वो गुणा हो रहे हैं, ठीक है। ये मैथ का रूल है। अब यहाँ ये गुणा हो रहा है तो इधर आके क्या हो जाएगा, भाग। अब ये दोनों किसी से नहीं कट रहे, इसलिए हमारा क्वेश्चन यहाँ ख़त्म होता है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ। ये देखिए, ये हमारा क्वेश्चन नंबर टेन, चौदह वाई माइनस आठ is equal to thirteen. पहला स्टेप, माइनस आठ को आप उस तरफ ले जाएंगे, प्लस एट, निशान बदल जाएगा, ओके। तेरह और आठ इक्कीस, ठीक है। अब ये देखिए, ये दोनों क्या हो रहे हैं, गुणा, चौदह वाई गुणा हो रहे हैं, तो इस तरफ आके चौदह क्या हो जाएगा, भाग, यानी कि तेरह और आठ को जोड़ा तो इक्कीस आया, और ये चौदह यहाँ गुणा हो रहा था तो इधर आके भाग, ठीक है। दोनों सेवन से कट रहे हैं, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, सेवन टू जा फोर्टीन, तो हमारा आंसर आ गया तीन बटे दो, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर इलेवन। इसमें भी क्या करना है, देखिए सेम चीज़ है पिछले वाले की तरह।
सत्रह को हम उस तरफ लेके जाएंगे तो यहाँ प्लस सेवनटीन है, इधर आके माइनस सेवनटीन, ठीक है। सत्रह में से नौ को माइनस किया तो आया माइनस एट, क्योंकि बड़ा नंबर माइनस का है इसलिए यहाँ पर माइनस एट, ओके। ये दोनों यहाँ गुणा हो रहे हैं तो इस तरफ आके छः हो जाएगा भाग। अब दोनों आठ बटे छः दो की टेबल में आते हैं, यानी कि टू फोर ज़ा एट और टू थ्री ज़ा सिक्स। तो इस तरह से हमारा आंसर आ गया माइनस फोर बटे तीन, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा x बटे तीन plus one is equal to सात बटे पंद्रह। अब देखिए इसे हम कैसे सॉल्व करेंगे, इसे हम कैसे करेंगे। प्लस वन को पहले हम उस तरफ लेके जाएंगे तो हो जाएगा माइनस वन, ठीक है। एक एक स्टेप में देखते जाइए। अब सात का सात, पंद्रह एक कम पंद्रह माइनस और पंद्रह का पंद्रह, यानी कि पंद्रह की हमने एक से कर दी तिरछी गुणा, ओके। अब पंद्रह में से सात गया, देखिए पंद्रह में से सात गया तो आया माइनस एट बटे में पंद्रह। अब यहाँ पर तीन भाग हो रहा है तो उस तरफ जाके क्या हो जाएगा, गुणा, ठीक है ना। ये देखिए गुणा हो गया। अब गुणा है बीच में तो तिरछा कट सकता है, ओके। जब बीच में गुणा होती है तो तिरछा कट सकता है, यानी कि तीन एकम तीन और तीन पंजे पंद्रह। तो हमारा आंसर क्या आया, माइनस आठ एकम माइनस आठ और पाँच का पाँच। तो इस तरह से हमारा 2.1 यहाँ ख़त्म होता है। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।